2001 का इंडियन parliament पर टेररिस्ट अटैक एक दिल दहलाने वाले वाकये के तौर पर याद किया जाता है, जिनमें पाकिस्तान से ऑपरेट होने वाले दो टेररिस्ट ग्रुप्स लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद को इन खौफनाक और दर्दनाक इंडियन parliament पर अटैक का जिम्मेदार ठहराया जाता है, जिन्होंने 13 दिसंबर 2001 को अपने घिनौने मंसूबों को अंजाम दिया था। ऐसे में हाल ही में 13 दिसंबर 2023 को विंटर सेशन के दौरान माननीय प्रधानमंत्री ने 2001 के उस टेरर अटैक में शहीद हुए सिक्योरिटी पर्सनल्स को याद करते हुए अभी श्रद्धांजलि दी ही थी कि उसके अचानक कुछ समय बाद ही दो आदमी जो कि बतौर विजिटर Lok Sabha की गैलरी में विराजमान थे, अचानक से हाउस में बैठे हुए एमपीज के दायरे में छलांग लगा दी और साथ ही कलर्ड smoke canisters को भी वहां पर विराजमान एमपीज के बीच उड़ा दिया। जिसके बाद खबरों के हवाले से यह बताया जा रहा है कि parliament में हुए इस security breach से जुड़े मामले में जहां कैसे दो विजिटर्स कलर्ड smoke canisters लेकर parliament में दाखिल हुए, जिसकी चर्चा ने चारों तरफ काफी प्रश्न लगा दिए। और ऐसे में कुछ खबरों के हिसाब से यह भी बताया जा रहा है कि ये दो suspects Bhagat Singh fan club नाम के एक फेस ग्रुप से जुड़े हुए थे, जिसकी तफ्तीश पुलिस द्वारा जारी है। ऐसे में कुछ खबरों के हवाले से ये बताया जा रहा है कि इस षड्यंत्र में लगभग कुल छह लोगों के शामिल होने की बात की जा रही है, जिसमें से दो लोग parliament के विजिटर्स पास को लेने में कामयाब हो गए थे, जिसके बाद उन दो लोगों ने अंदर की वारदात को अंजाम दिया। ऐसे में आगे खबरों के हवाले से यह भी बताया जा रहा है कि इस वाकये के बाद नई parliament में होने वाले विंटर सेशन को लेकर प्रशासन ने सिक्योरिटी को लेकर कुछ काफी बड़े कदम उठाने का फैसला किया है, जिसमें सबसे पहले होम मिनिस्ट्री ने इस वाकये को लेकर एक इंक्वायरी के साथ-साथ सीआरपीएफ के चीफ के नेतृत्व में एक कमेटी बिठाने का फैसला किया है और उसके साथ-साथ ही गुनहगारों के खिलाफ FIR under unlawful activities prevention act के तहत दर्ज करने के साथ-साथ दिल्ली पुलिस के एंटी टेरर यूनिट को मामला सौंप दिया गया है और साथ ही नई parliament की सिक्योरिटी को लेकर कुछ और नए चेंजेस का भी प्रावधान किया जा रहा है, जिसमें full body scanner, glass covered visitors gallery को जल्द ही लगाने की बात की जा रही है। जहां हमारे देश की parliament को हमारे देश का एक महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है, जिसमें कई महत्वपूर्ण कानून अमेंडमेंट से जुड़े निर्णय लिए जाते हैं, जिसमें लोअर हाउस Lok Sabha और अपर हाउस rajya sabha अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं और ऐसे में पूर्व से parliament को भारतीय संविधान के जन्मदाता के रूप में भी देखा जाता है, जो कि इसके महत्व को और बढ़ा देता है। ऐसे में ये उम्मीद की जाती है कि जल्द ही parliament में बैठने वाले सभी ऑनरेबल एमपीज, स्पीकर्स, कर्मचारी और अन्य लोगों की सुरक्षा को लेकर जल्द ही सरकारों की तरफ से और महत्वपूर्ण और कड़े कदम उठाए जाएंगे ताकि ऐसे वाक्यों को होने से पहले ही रोक दिया जाए। ये थी द HUNT चैनल की हाल ही में खबरों के आकलन से ली गई parliament security breach से जुड़ी खबर को लेकर कुछ news हाइलाइट्स। और ऐसे अपडेट्स देखने के लिए जुड़े रहिए द HUNT।